किसी भी शहर की पहचान कई कारणों से हो सकती है, यह कारण वहास्थित कोई धरोहर या कोई विद्वान महापुरुष हो सकता है। हर्दोई के मुसल्मान हिंदी कवियों का हिंदी साहित्य में बड़ा योगदान रहा है, पिहानी के रस्खान को तो हमें पढ़ाया जाता है लेकिन बिल्ग्राम के मुसलमान हिंदी कवियों को भुला ही दिया गया इनकी अवहेलना से हिंदी का बहुत नुकसान हुआ है अपने इस अंक में हम पिहानी के प्रसेद हिंदी कवी रस्खान के बारे में जानेंगे बिल्ग्राम के मुसल्मान हिंदी कवियों के बारे में अगले अंक में जानेंगे हमने पिहानी के पत्रकार श्री अतुल पपूर जी से रस्थान के बारे जाना चाहा तो उन्होंने बताया जन्म लेने वाले रीजिकालीन ऐसे कभी हैं जिनोंने कृष्ण भक्त की ऐसी सुधारस धार भाई की आज हिंदी साहित्य में उनका अमिट इस्थान बना हुआ है वे पिहानी के पस्चमी सराय महले में जन्मे आज भी सुलेमान साह उनके वनसज जो थे उनकी मजार यहाँ पर हिंदों और मुसलमानों दोनों के लिए स्रद्धा की केंद्र है लोग वहाँ पर शामपोती जलाते हैं सायद इबराहिम पिहानी वाले के नाम से वे साहित्य जगत में मसुहूर रहे हर्दों जिले के ही बिलग्राम कस्वे के एक और समकालीन कभी हुए रसली श्रीकशन की लकुटी और कामरिया पर तीनों लोकों का राज न्यचावर करने को तक पर मध्ययूगी नमर का विराज रस्खान के सवये और दोहों से शायद ही कोई हिंदी प्रेमी अपरिचित होगा किन्तो बहुत कम लोगों को पता है कि उनका जन्म हर्दोई जिले के पिहानी कस्वे में मोहला मीर सराय में हुआ था बाल्यकार पिहानी में बिता करवे दिल्ली चले गए उन दिनों पिहानी का दिल्ली दर्बार में रुद्बा था बहुत कम लोग जानते हैं कि रस्खान का पूरा नाम सेयद इबराहीम पिहानी वाले के नाम से हिंदी इतिहास की प्रामानिक पुस्तकों में दर्ज है पिहानी के मोहला मीर सराय में इनके पैत्रे कावास के भूमिगत भगनावशिश और उनके परिवार के सुलिमान शाह की मजार आज भी मौजूद है उनका पैत्रे कावास अब गिर कर एक तीले का रूप ले चुका है इसी ठीले पर सुलिमान शाह की मजार बनी हुई है रस्खान की गंगा जमनी परंप्रा यहां आज भी कायम है और इस मजार पर हिंडू और मुसल्मान दोनों समुदायों के लोग आस्था रखते हैं इसी के पास एक विशाल फातक कंधी इटों का बना हाथा इसे रस्खान का फातक कहा जाता था जो 40 वर्ष पूर्व गिर गया इस फातक की नीव अभी भी मौजूद है अनेक प्रामानिक पुस्तकों में भी इस बात का उलेक है कि रस्खान का जन्म हर्दोई जिले के पिहानी कस्दे में हुआ था श्री शिव सिंग सरोज ने इनको सैयद इब्राहीम पिहानी वाले लिखा है रस्खान या रस्खानी इनका उपनाम है श्री बालकृष्ण ने अपनी पुस्तक रस्खान में इनको पिहानी का बताया है हिंदी के प्रकान्द विद्वान श्री विश्वनात प्रसाद मिश्र ने अपनी खोज पूरक पुस्तक प्रस्खानी में लिखा कुछ विद्वान यह सवाल उठाते हैं कि यदि रस्खानी पिहानी के सयद इब्राहीम थे तो इनका संबंध दिल्ली से कैसे हुआ यह प्रश्न विचारनिय है 284 वैश्नवन की वारता में रस्खानी दिल्ली के पठान कहे गए हैं रस्खान दिल्ली दर्बार में राजाश्री कभी के रूप में रहने लगे थे इस से स्पष्ट है कि रस्खानी उस समय दिल्ली से हटे जब वहां तक तो ताज और सल्तनत वर साहबी के लिए गदर हुआ मारकाट के बाद दिल्ली नगर मसान की तरह हो गया इस सिखिन होकर उन्होंने बाद्शा वंश की ठसक का त्याग किया और वे व्रिंदावन चले आए ये हमारे योगी जी थे जिन्होंने गंगा जमुनी ऐसी मिसाल को अमली जामा पहनाया हाल ही में यूपी चीफ मिनिस्टर श्री योगी जी ने व्रिंदावन में रस्खान की समाधी का सुन्द्रीकरन करवाया है जो एक पर्यटन स्थल के रूप में उभरा है कितना अच्छा होता अगर हर्दोई की पहचान मुसल्मान हिंदी कवियो रस्खान वर रस्लीन से होती पिहानी में स्थित रस्खान के पैत्रिक स्थल का भी सुन्द्रीकरन किया जाता बिल्ग्राम के 9 मुसल्मान हिंदी कवियों को भी महत्वा देने से हर्दोई की पहचान हिंदी के मुख्य साहित्यकारो रस्खान वर रसलीन से होती अपने अगले अंक में हम विल्ग्राम के मुसल्मान हिंदी कवियों विश्यकर रसलीन की हिंदी सेवाओं के बारे में बात करेंगे